नमस्कार। तो चलिए आज हम शुरू करने वाले हैं profit & Loss, मतलब लाभ और हानि। ए, तो इससे पहले मैंने क्लास लिया था, आप लोग देख रहे होंगे और काफ़ी कमेंट अच्छा कर रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो आज हम आप लोगों को बीच profit & Loss का क्वेश्चंस कराने वाले हैं। बहुत जल्द ख़त्म कर देंगे, दो तीन और चैप्टर बचा हुआ है इसका, एप्टीट्यूड का तीन चैप्टर है और, और इसके बाद रीजनिंग के कुछ चैप्टर हम करा देंगे, इसके बाद लगभग कवर हो जाएगा। तो कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा सा वर्क हो जा रहा है, इसकी वजह से हम नहीं आप लोगों को क्लास ले पा रहे हैं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि क्लास एग्जाम से पहले तक ख़त्म कर दूँ। तो चलिए, इसमें कुछ टर्म्स होते हैं, लाभ और हानि आप समझ रहे होंगे। कुछ किसी भी चीज़ का हम लेन देन करते हैं तो खरीद और बेच करते हैं, तो खरीदने में हमें लाभ होता है या हानि होता है। मतलब अगर खरीदते हैं और फिर बेचते हैं तो उसके अंदर में अगर आप कम पैसे में बिक गया तो हानि हो गया, ज़्यादा पैसे में बिक गया तो लाभ हो गया। इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं और इसी पे क्वेश्चंस रहेंगे। तो कुछ टर्म्स होते हैं, टर्म्स को हम लोग को समझना होगा। जैसे बोलते हैं कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस इसको शॉर्ट में सीपी बोलते हैं। कॉस्ट प्राइस मतलब बेचने का मूल्य, सॉरी सॉरी ये खरीदने का मूल्य होगा, तो खरीदने का मूल्य। इसके बाद आता है, इसके बाद आता है हम हमारा सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस इसको बोलते हैं एसपी, मतलब सेलिंग मतलब बेचना, तो बेचने का मूल्य। इसके बाद आता है प्रॉफिट गेन, इसको लिखेंगे नेक्स्ट, डिस्टर्ब हो जा रहा है। नेक्स्ट हो गया प्रॉफिट या गेन मतलब लाभ। लाभ क्या होता है इसके बारे में हम समझ लेते हैं। <clears throat> लाभ होता है, मान लीजिए सेलिंग प्राइस जो होता है, मतलब सेलिंग एसपी हो गया ये वाला, मतलब बेचने के मूल्य में से अगर हम खरीदने का मूल्य घटा देते हैं और जो आता है, जो आता है मतलब जो आता है वो क्या हो जाएगा, हमारा लाभ हो जाएगा। जैसे हम किसी वस्तु को सौ रुपये में खरीदे थे और एक सौ दस रुपये में बेचे हैं, तो जो इसमें घटाने के बाद कितना आएगा, दस, रेस दस रुपये जो आया ये आपका लाभ हो गया, क्योंकि खरीदे कितने में थे, सौ रुपये में, और बेच कितने में दिए, एक सौ दस रुपये में, तो हमारा लाभ कितना हुआ, दस रुपये का हुआ। इसी तरह लॉस, लॉस या लॉस, लॉस ही कह सकते हैं लॉस को, इसका हिंदी होता है हानि। और हानि को कैसे निकालेंगे, तो ये होता है cost price minus selling price, मतलब खरीदने का मूल्य माइनस बेचने का मूल्य। तो मान लीजिए खरीदे थे हम सौ रुपये में और बेचना पड़ा हमें नब्बे रुपये में, या कह सकते हैं अस्सी रुपये, अस्सी मान लीजिए अस्सी रुपये में, तो रेस जो बीस रुपये आ रहा है वो क्या हो गया मेरा, हानि हो गया, क्योंकि आप पैसे लगाए थे कितना, सौ रुपया, और बेच दिया अस्सी रुपये में, बीस रुपये आपका घाटा हो गया, तो ये क्या है, हानि हो गया। तो ये टर्म है, और भी टर्म है, इसको बताते हैं आपको। नेक्स्ट होता है प्रॉफिट परसेंटेज। ये कैसे निकलता है प्रॉफिट, अगर परसेंटेज में निकालें, परसेंटेज आपको हम पढ़ाएं तो परसेंटेज क्या होता है, तो प्रॉफिट परसेंटेज के लिए होता है सीपी, जो कॉस्ट प्राइस था जो हम खरीदे थे, सॉरी होगा प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा, आ, तो इसके लिए फॉर्मूला है प्रॉफिट मतलब लाभ अपन जो कॉस्ट प्राइस था, बेचने का मूल्य था, वो इंटू हंड्रेड कर देंगे तो हमारा प्रॉफिट आ जाएगा। तो यहाँ पर जो हम उस समय निकाले थे सीपी कितना था उसमें, सौ था, और लाभ कितना था हमारा, दस था। तो यहाँ पर निकाल लेंगे प्रॉफिट परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो प्रॉफिट लाभ कितना है दस, और कॉस्ट प्राइस कितना है हंड्रेड, इंटू हंड्रेड कर देंगे, ये ये कट गया, कितना आया दस परसेंट हमारा लाभ हुआ। कितना लाभ हुआ, दस परसेंट लाभ हो गया। इसी तरह लॉस परसेंटेज भी निकालते हैं हम लोग। लॉस परसेंटेज मतलब हानि प्रतिशत में, सौ में हानि कितना हुआ। तो उस समय इसमें क्या होता है, तो लिखते हैं ऊपर हानि मतलब loss percentage upon cost price. दोनों में ध्यान रखिएगा कॉस्ट प्राइस ही होता है, दोनों में क्या होता है कॉस्ट प्राइस होता है, इंटू हंड्रेड कर देंगे। तो उसमें क्या था, हानि कितना था, बीस रुपये हुआ था, वहाँ पर दिया था हानि, हानि था बीस, और सीपी कितना था सौ, अपन सौ इंटू हंड्रेड, यही ना है फार्मूला। ये फार्मूला देखिए, इसी फार्मूले पर मैंने रख दिया। तो कटाएंगे तो सौ सौ कट गया, तो कितना हुआ बीस परसेंट। तो यहाँ कितना हो रहा है बीस परसेंट हानि हो रही है आंसर। इस तरह से प्रॉफिट परसेंटेज और, और हानि परसेंटेज हम निकाल लेते हैं। एक क्वेश्चंस के माध्यम से आ, बताना चाहेंगे तो देख लीजिए कैसे बनेगा।
तो चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन से इसको देखते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है। किसी वस्तु को रेस 500 में बेचने पर मोहन को 50 रुपया लाभ प्राप्त होता है। 500 में किसी वस्तु को मोहन बेचता है तो 50 रुपया उसको क्या होता है, लाभ मिलता है। तो कह रहा है कि खरीदने का मूल्य ज्ञात करें, वस्तु को कितने में खरीदा था ये बताइए। तो लाभ क्या था, लाभ प्राप्त होता है ना, तो लाभ का फॉर्मूला क्या होता है आप लोगों को पता होगा। लाभ इक्वल टू होता है सेलिंग प्राइस मतलब बेचने का मूल्य माइनस खरीदने का मूल्य, यही ना होता है। आप पीछे वीडियो देख लीजिएगा। एसपी मतलब क्या होता है, बेचने का मूल्य, और सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, खरीदने का मूल्य। तो यहाँ पे कितना दिया है लाभ, लाभ हमको दिया है पचास रुपये और बेचने का मूल्य पाँच सौ दिया है, मतलब ये दिया हुआ है और ये दिया हुआ है, ये और ये दिया हुआ है, तो इसको निकालना है। तो क्या करेंगे, आप लोग पता होगा सीपी, सीपी को अगर इस तरफ लाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एसपी माइनस, एसपी माइनस लाभ, एसपी माइनस लाभ हो गया। तो एसपी कितना दिया हुआ है, तो यहाँ से निकाल लीजिए, पाँच सौ दिया हुआ है माइनस लाभ कितना हुआ है पचास रुपया, तो कितना हो गया साढ़े चार सौ। तो खरीदने का जो मूल्य था वो कितना हो गया, साढ़े चार सौ रुपये में खरीदा गया था। सिंपल क्वेश्चन था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, सिंपल क्वेश्चन ये भी है कि दुर्गा एक रेडियो पंद्रह सौ में खरीदती है और उसे बारह सौ में बेच देती है, तो हानि प्रतिशत ज्ञात करें। तो हानि प्रतिशत क्या होता है, उसका पहले फार्मूला लिख लीजिए। कोई भी क्वेश्चन है उसका देखिए फार्मूला है तो उसको पहले लिख लीजिए। हानि प्रतिशत क्या होता है आपको पता होगा। तो जितना हानि हुआ अपन जो कॉस्ट प्राइस मतलब बेचने का जो मूल्य है इंटू हंड्रेड कर देते हैं तो क्या आता है मेरा हानि प्रतिशत आ जाता है। तो यहाँ पे हानि नहीं दिया हुआ है, इसको निकालना होगा, और ये तो दिया हुआ है, ये देखिए यहाँ पे पंद्रह सौ जो है सीपी है मतलब खरीदने का मूल्य है, कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, हानि नहीं दिया हुआ है तो निकाल लेंगे। तो हानि क्या होता है आपको पता है, हानि हानि होता है सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस घटा देते हैं तो हानि आता है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है पंद्रह सौ रुपये और बेचा कितना है मैं बारह सौ में, तो कितना है तीन सौ रुपये मेरा हानि हुआ है, इसको तीन सौ रुपये हानि हुआ है। अब ये भी पता चल गया, ये भी पता चल गया, तो हानि परसेंट निकाल लेंगे। तो हानि प्रतिशत निकाल लेते हैं यहाँ से। हानि प्रतिशत क्या होगा, तो ऊपर हानि है तो हानि कितना है तीन सौ अपन कॉस्ट प्राइस कितना है पंद्रह सौ है, और इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कटा देंगे इसको यहाँ से, और पंद्रह दूनी तीस होता है तो मतलब बीस परसेंट यहाँ पे इसका हानि हो गया, आंसर होगा बीस परसेंट। इस तरह से जो इजी क्वेश्चन है आप सोल्व कर सकते हैं बाई फार्मूला।
तो चलिए फिर अब नया कुछ फार्मूला हम बेसिक फार्मूला हम आपको बता देते हैं, कुछ टर्म्स है उसके बारे में हम जिक्र करते हैं। पहला है कि अगर एसपी दिया है, मतलब सेलिंग प्राइस दिया हुआ है और परसेंटेज लाभ, मतलब लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, तो बोलेगा कि कॉस्ट प्राइस सीपी निकालिए, तो कैसे निकलेगा। इसके लिए शॉर्टकट तरीका क्या है कि यहाँ पे हम क्या करेंगे, सीपी निकालना तो एसपी इंटू हंड्रेड कर देंगे और अपन हंड्रेड प्लस जो लाभ प्रतिशत है, लाभ प्रतिशत लिख देंगे तो मेरा क्या हो जाएगा, सीपी आ जाएगा। इसी तरह दूसरा फार्मूला हम देखते हैं, अगर एसपी दिया है और इसके साथ ही हानि प्रतिशत दिया है, हानि प्रतिशत दिया हुआ है, तो उस कंडीशन में हम सीपी कैसे निकालेंगे। यहाँ पर क्या था, सेलिंग प्राइस था, मतलब बेचने का मूल्य दिया था और लाभ दिया था। यहाँ पे बेचने का मूल्य दिया है लेकिन हानि दिया हुआ था, यहाँ पे हम कैसे निकालेंगे उसके लिए फॉर्मूला बताते हैं आपको। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एसपी निकाल, सीपी दिया है ना, तो एसपी सीपी दिया तो एसपी इंटू हंड्रेड कर देंगे अपन हंड्रेड माइनस हानि प्रतिशत। सेम कुछ नहीं करना, इसी तरह है, आप देख लीजिए दोनों में क्या डिफरेंस है, केवल माइनस का प्लस का डिफरेंस है। मतलब जब लाभ है तो प्लस लिखेंगे और जब हानि है तो माइनस लिख देंगे और मेरा फॉर्मूला बन जाएगा। किस कंडीशन में, जब बेचने का मूल्य दिया है और लाभ दिया है। यहाँ किस कंडीशन है कि बेचने का मूल्य दिया और हानि दिया हुआ तो निकाल लेंगे, सिंपल निकल जाता है। लेकिन नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, तीसरा नंबर देखते हैं क्या फॉर्मूला है कि अगर कॉस्ट प्राइस दिया है, खरीदने का मूल्य दिया है और, और लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, लाभ प्रतिशत दिया हुआ है, तब कह रहा है कि एसपी ज्ञात कीजिए, सेलिंग प्राइस क्या होगा। तो इसमें क्या होता है ना, आप देख लीजिए, पर लिख देते हैं सेलिंग प्राइस निकालना है तो सीपी इंटू क्या कर देंगे, सीपी इंटू यहाँ पे हो जाता है हंड्रेड प्लस लाभ प्रतिशत अपन सौ। इसमें क्या हो रहा है कि ये वाला चीज़ था जो यहाँ पे था ये ऊपर चला गया है और ये तो अपनी जगह है ही, सीपी और एसपी इधर उधर हो रहा है लेकिन ये ऊपर चला गया है। किसमें, सीपी और लाभ प्रतिशत दिया है तब। इस तरह चौथा नंबर हम देखेंगे कि सीपी दिया है और, और हानि प्रतिशत दिया हुआ है, हानि प्रतिशत। तो यहाँ पे अगर हमको एसपी निकालना हो तो कैसे निकालना, मतलब सेलिंग प्राइस, तो सेम क्या करेंगे हम इसमें, फिर सीपी लिखेंगे इंटू हंड्रेड माइनस हानि, हानि प्रतिशत अपन हंड्रेड कर देंगे। और इस फार्मूला में देखिएगा तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है पिछले वाले फार्मूला से। जैसे कि इसमें क्या था, प्लस था और यहाँ पे केवल माइनस आ गया और हानि हो गया, यहाँ पर लाभ था। सेम ट्रिक है, ये चार फार्मूले हैं, आप याद रखिएगा। ऐसे अगर देता है निकालने के लिए तो आप इजीली निकाल लेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए तो एक नेक्स्ट एक ट्रिक है, टर्म्स है, इसके बारे में बात करते हैं। इससे क्वेश्चंस आते हैं, ध्यान रखिएगा इसको। यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर एम वस्तु, नंबर ऑफ जो वस्तु है एम है, उनकी संख्या जिसका खरीदने का मूल्य एन वस्तु, जो एन वस्तु रखा है उसके बीच बेचने के मूल्य के बराबर हो, तब प्रतिशत और लाभ, प्रतिशत या हानि दोनों में से कोई क्या होगा। इसका फॉर्मूला होता है एम है ना, तो M minus N upon N into hundred. हम एक क्वेश्चन करा कर हमको दिखाएंगे, अभी समझ लीजिए फॉर्मूला क्या है। तो इसमें अगर एम बड़ा है एन से तो लाभ होगा और एम छोटा है एन से तो हानि होगा। ध्यान रखिए क्या है, एम वस्तु का खरीदने का मूल्य, बहुत सारा वस्तु है जिसको हम एम बोल रहे हैं और बहुत सारा वस्तु है जिसको एन बोल रहे हैं। तो, तो बोल रहा है कि एम वस्तु का खरीदने का मूल्य एन वस्तु के बेचने के मूल्य के बराबर हो तब प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि क्या होगा बताइए। तो इसके लिए क्या फॉर्मूला है, एम, ये एम है, M minus N upon N into hundred कर देंगे तो आ जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन लगाते हैं इस पर, तब समझ में आएगा आपको। तो यहाँ पर क्वेश्चन देखिए क्या है, प्रश्न दिया हुआ है कि बारह वस्तु के बेचने का मूल्य अठारह वस्तु के खरीदने के मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो बेचने का मूल्य खरीदने के मूल्य के बराबर है, ऐसा क्वेश्चन आए तो उसमें हम लोग जो फॉर्मूला है उसको लगाते हैं। तो इसमें जो फॉर्मूला के अनुसार इसमें एम कौन है, ये है, ये एम है और ये एन है। बेचने वाला क्या था, अब देखिएगा पीछे फॉर्मूला, तो उसके अनुसार इसको बनाइएगा। तो इसको ये जो खरीदने वाला होता है वो एम होता है और बेचने वाला क्या होता है, एन होता है। तो यहाँ पे लाभ प्रतिशत हम निकाल लेते हैं, लाभ प्रतिशत क्या होगा, M minus N upon N into hundred. यहाँ पर निकालिए एम कितना है, अठारह है, माइनस बारह अपन बारह इंटू हंड्रेड कर देंगे। तो इसको सोल्व कीजिए तो छः अपन बारह इंटू हंड्रेड हो गया, ये कट जाएगा दो बार में, और इसको कटाएंगे तो पचास बार में हो जाएगा, मतलब पचास परसेंट लाभ होता है। देख लिए, एन मतलब बेचने का मूल्य, बारह वस्तु के बेचने का मूल्य अठारह वस्तु के खरीदने के मूल्य के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो ये फॉर्मूला हम लगा दिए सिंपल। तो इसमें देखिए एम बड़ा है ना, एम ग्रेटर देन एन, तो मतलब लाभ हो रहा है यहाँ पे। एम क्या होता है, खरीदने का मूल्य, तो देखिए अठारह है ये, और बेचने का मूल्य एन वस्तु बारह है, तो बड़ा है तो यहाँ क्या होगा, लाभ प्रतिशत निकलेगा। यहीं जब ये छोटा होता और ये बड़ा होता तो क्या होता है, हानि हो जाता है। तो इस तरह से क्वेश्चंस को लगाना होगा। एक और क्वेश्चन इस पर लगा लेते हैं, चलिए आपको समझ में आएगा अच्छे से। तो ये क्वेश्चन नेक्स्ट है, ये इसी फार्मूले में बेस्ट क्वेश्चन है, इसको देखिए। कह रहा कि एक दर्जन केले का बेचने का मूल्य नौ, यहाँ से देखिए दूसरा क्वेश्चन हो गया, नौ सेब खरीदने के मूल्य के बराबर है, तो हानि या लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। बोला कि इसमें हानि होगा या लाभ होगा हमें नहीं मालूम है, आप करके बताइए। एक दर्जन मतलब क्या होता है, एक दर्जन कोई कह रहा है कि केला है, मतलब केला की संख्या कितना है, बारह है। आपको पता होगा एक दर्जन में बारह केले होते हैं। तो यहाँ जो एन है, बेचना क्या है, एन है ना, एन हो गया बेचने वाला, और खरीदने वाला क्या होगा, नौ, मतलब ये खरीद रहा है, एम हो गया। तो आप देख रहे हैं कि एम छोटा है, ये क्या है, छोटा है, और जब एम छोटा होता है तो क्या होता है, हानि होती है, पता है आपको, हानि प्रतिशत होता है। तो यहाँ पर लाभ या हानि पूछ रहे हैं तो हानि यहाँ निकलेगा, तो हानि प्रतिशत यहाँ से निकाल लीजिए, क्या होगा, simple formula M minus N upon N into hundred. क्या करेंगे, यहाँ एम कितना है, एम है आपका नौ और एन कितना है, बारह है, अपन बारह इंटू हंड्रेड। तो यहाँ से सोल्व करेंगे हम, तो कितना आएगा, नौ चार बारह होता है ना, चार नौ तीन बारह होता है, नौ तीन बारह, तो तीन हो गया ये अपन बारह, तो माइनस तीन हो गया है इंटू हंड्रेड। तो कटेगा तो कितना होगा, इसको सोल्व कीजिएगा तो आएगा आपका तीन चौका बारह हो गया, और यहाँ से कटेगा तो पच्चीस चौका सौ, मतलब माइनस पच्चीस परसेंट आ रहा है ये, मतलब हानि हो रहा है, ये हानि प्रतिशत है। इस तरह से क्वेश्चंस को सोल्व कर लेंगे हम लोग।
एक दूसरा कंसेप्ट है यहाँ पे, आप लोग देखिए इसको। कह रहा कि दो अलग अलग वस्तु पर एक्स परसेंट लाभ होता है और एक्स परसेंट हानि होता है और दोनों का जो बेचने का मूल्य बराबर है तो वैसे लेन देन में हमेशा हानि होता है। और हानि कितना होता है उसके निकालने के लिए एक्स अपन टेन के पावर स्क्वायर कर देंगे तो मेरा हानि आ जाए, कितना हानि हुआ है। तो समझ सकते हैं एक्स परसेंट लाभ और एक्स परसेंट हानि होता है, मतलब लाभ और हानि सेम होता है और भले वस्तु अलग अलग हो, उसका प्राइस अलग हो, लेकिन लाभ और हानि सेम होता है और जो बेचने का मूल्य है वो भी सेम है। तब हमारा जो ट्रांजैक्शन होगा वो हमेशा लॉस में होता है, हानि होता है उसका। एक क्वेश्चन लगाकर हम इसको चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन है कि दुर्गा के पास दो टीवी है, प्रत्येक को छत्तीस सौ में बेचती है। प्रत्येक को कितने में? छत्तीस सौ में बेची, तीन हज़ार छः सौ में। तो उसे बीस परसेंट लाभ होता है पहला पे और दूसरे पे बीस परसेंट हानि होती है। तो कह रहा है कि हानि या लाभ प्रतिशत ज्ञात करें कि दुर्गा को लाभ हुआ या हानि हुआ। तो इस कंडीशन में अगर बेचने का मूल्य सेम हो दोनों का और उस पर एक एक पे लाभ और एक पे हानि हो रहा हो, सेम सेम लाभ और सेम हानि, मतलब बीस परसेंट लाभ हो रहा है, बीस परसेंट हानि हो रहा हो और बेचने का दोनों का मूल्य सेम हो, तो इस कंडीशन में हमेशा हानि होती है, लॉस होता है। और इसका जो फॉर्मूला था वो आपको हम बताए थे, हानि प्रतिशत, क्योंकि हानि हो तो हानि प्रतिशत क्या होता है, एक्स अपन टेन के पावर स्क्वायर करते हैं और यहाँ प्रतिशत लगाते हैं, पता चल जाता है कि प्रतिशत लॉस हुआ है। एक्स क्या है यहाँ पे, यही एक्स है। एक्स कौन सा है, ये वाला एक्स है, क्योंकि सेम एक्स को हम इसको एक्स मानते हैं। तो एक्स कितना हुआ, ट्वेंटी अपन टेन के पावर स्क्वायर कर देंगे और यहाँ प्रतिशत लगाएंगे तो कटेगा तो कितना आएगा, दो दूनी चार, तो चार परसेंट का लॉस होता है इसको, मतलब हानि होती है। ये आंसर होगा। तो इस तरह से अगर क्वेश्चंस आते हैं, ये सब ट्रिक है, इस ट्रिक से आप लगा सकते हैं। नेक्स्ट को ये इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक नेक्स्ट कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट आपको हम बताने जा रहे हैं। इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि अगर कोई दुकानदार गलत तराजू से वजन करता है, कोई दुकानदार होता है जो गलत तराजू यूज करता है, जो बटखरा होता है, जो वजन करने वाला जो तराजू होता है वो गलत यूज करता है, तो उसे एक्स परसेंट हानि या लाभ होगा। सही है, क्योंकि मान लीजिए एक के जी तोलना है और वो आपको कम तोल के देता है तो उसको लाभ हो जाएगा, और मान लीजिए उसे एक के जी तोलना था और वो ज़्यादा तोल दिया तो उसको हानि हो जाएगा। तो इस तरह से वो करता है, तो उसका ओवरऑल हानि प्रतिशत लाभ ज्ञात करें। कैसे निकलेगा, एक फार्मूला के तहत हम बताते हैं। तो इसमें जो फार्मूला यूज करते हैं शॉर्टकट ट्रिक, उसके बारे में हम जिक्र कर लेते हैं क्वेश्चन के सहायता से। तो जो फार्मूला है उसको पहले समझ लीजिए। इसमें क्या करेंगे, हंड्रेड प्लस जी, ये जी क्या है, लाभ और हानि, अपन हंड्रेड प्लस एक्स होता है इजकल टू सही सही वजन अपन गलत वजन, ये होता है फार्मूला। और कोई दुकानदार गलत तरीके से वजन करता है तो उसमें ये फार्मूला हम लगा देंगे, आंसर हमारा मिल जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन लगाकर आपको बताते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन से देख लीजिए, क्वेश्चन से कि एक बेईमान दुकानदार है जो वस्तु को खरीदने के मूल्य पर ही बेचता है, मतलब जितने में वस्तु खरीद कर लाता है मार्केट से उतना में ही बेच देता है, लेकिन गलती क्या करता है कि एक के जी की जगह वो नौ सौ पचास ग्राम ही यूज करता है। एक के जी में एक हज़ार ग्राम होते हैं ना, तो वो क्या करता है नौ सौ पचास ग्राम ही वजन करता है, पचास ग्राम वो चुरा लेता है। तो करेगा उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो ये कैसे निकलेगा, तो जो हम लोग जानते हैं कि बेईमान जो दुकानदार इस टाइप का जो करता है वजन में इधर उधर, उसके लिए जो फार्मूला हम बताए हैं ये शॉर्टकट लॉन्ग से ही बना सकते हैं, लेकिन इस शॉर्टकट से चलिएगा तो जल्दी बन जाएगा और एग्जाम में टाइम नहीं होता, इसलिए इसको ही याद रखिएगा। यहाँ पर सही वजन था और यहाँ नीचे गलत वजन ये था। ये जो जी है ना, ये लाभ और हानि, इससे क्या होगा, लाभ या हानि ज्ञात होगा। और ये एक्स, एक्स है ना, ये कॉस्ट प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है। अगर खरीदने के मूल्य पर ही बेचता है, अगर खरीदने के मूल्य पर ही बेचता है तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू जीरो हो जाता है, हो जाएगा। मतलब जिस मूल्य पर, जिस पर खरीदा उसी पर बेच रहा है तो एक्स जीरो है। और इस क्वेश्चन में खरीदने के मूल्य पर ही बेच रहा है, इस क्वेश्चन में क्या कर रहा है, खरीदने के ही मूल्य पे बेच रहा है, तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो देखिए इसको हम लगाते हैं तो फार्मूला हंड्रेड प्लस जी, जी ये तो निकालना है, जी को निकालना है, ये क्या लाभ या हानि है वही पूछ रहा है, लाभ या हानि प्रतिशत बताइए। और हंड्रेड प्लस एक्स है ना, तो एक्स कह रहा है कि अगर कॉस्ट प्राइस पे ही खरीदता है तो वो जीरो हो जाएगा, अगर कॉस्ट प्राइस पर नहीं खरीदेगा तो हम उसको वहाँ लिखेंगे। तो अभी क्या करेंगे, इसको जीरो लिख देंगे, इक्वल टू सही वजन कितना है, एक हज़ार है, और गलत वजन कितना किया है, नौ सौ पचास किया है, सही है। आ, तो यहाँ से अगर इसको सोल्व करेंगे तो आप लोग सोल्व कीजिए इसे, थोड़ा सा मैं सोल्व करता हूँ, इसके आगे आप लोग सोल्व कर लीजिएगा। हो जाएगा ये एक हज़ार इंटू हंड्रेड अपन नौ सौ पचास हो जाएगा ना। ये क्या होगा, इधर आ गया, ये यहीं पर आ गया, तो ये क्या जाएगा, सौ इधर जाएगा, तो एक हज़ार इंटू हंड्रेड हो गया और पहले से नौ सौ पचास था ही। तो यहाँ पे सोल्व करेंगे तो जी का जो मान आएगा वो आएगा फाइव से ही पाँच बटा उन्नीस परसेंट, ये आंसर हो जाएगा। और ये निगेटिव आएगा तो उसको लॉस हुआ है, याद रखिएगा ये निगेटिव हो जाएगा तो ये लॉस हुआ है, लेकिन ये पॉजिटिव आया है तो ये प्रॉफिट में है। ये फार्मूला था, इससे हम लोग निकाल लेते हैं। चलिए नेक्स्ट डिस्काउंट देखते हैं। चलिए डिस्काउंट के क्वेश्चंस लगाते हैं। डिस्काउंट्स में क्या कंडीशन है कि यहाँ पर जो क्वेश्चंस आते हैं ना तो सक्सेसिव डिस्काउंट देता है। सक्सेसिव डिस्काउंट क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में समझ लीजिए। मतलब लगातार डिस्काउंट होता है, मतलब सक्सेसिव मतलब लगातार डिस्काउंट देता है आपको किसी वस्तु पे, उसको सक्सेसिव डिस्काउंट कहते हैं। तो इसके लिए मान लीजिए किसी वस्तु पे, कोई वस्तु है आपका, तो मान लीजिए किसी वस्तु पर, किसी वस्तु पर एम प्रतिशत और एन प्रतिशत सक्सेसिव डिस्काउंट है, मतलब एक बार एम प्रतिशत दिया गया और एक बार एन प्रतिशत डिस्काउंट दिया गया, तो पूछ रहा है कि उस वस्तु पर कितना डिस्काउंट है ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए क्या करते हैं, एक फॉर्मूला होता है M plus N minus M N upon hundred, इसको कोष्ठ में करके यहाँ प्रतिशत लगा देंगे तो आंसर आ जाता है। तो इस तरीके से इसको बनाना होता है। तो चलिए इसको हम सोल्व कर लेते हैं तो आपको समझ में आएगा। एक क्वेश्चंस के माध्यम से हम बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन है उसको ध्यान से समझिए क्या है। किसी वस्तु पर 10% और 20% के लगातार बांटा दिया जा रहा है, मतलब सक्सेसिव डिस्काउंट दिया जा रहा है, तो उस वस्तु का बांटा मतलब डिस्काउंट ज्ञात करें। आप मॉल वॉल में जाते हैं वहाँ पर लिखा रहता होगा 20%, 30% का महा ऑफर, इस तरह से लिखा रहता है। तो उसका मतलब ये नहीं कि 30 से 20 50% डिस्काउंट आपको मिलेगा, ऐसा नहीं रहता है। वो कौन सा डिस्काउंट होता है उसको देख लीजिए। तो यहाँ पे क्या फॉर्मूला था, M plus N minus M N upon hundred percent, ये वाला डिस्काउंट वो बोलता है किसी भी मॉल में। तो क्या होता है एम और एन, एम कितना है दस है प्लस बीस है माइनस दस इंटू बीस अपन हंड्रेड। इसको सोल्व करेंगे तो आ, कितना जाएगा दस से बीस, तीस माइनस ये कितना होगा दो सौ अपन हंड्रेड कट जाएगा, तो कितना हो गया अट्ठाईस परसेंट आपका यहाँ पे डिस्काउंट चल रहा है। कितना डिस्काउंट है अट्ठाईस परसेंट है। जबकि आप देखेंगे यहाँ पर दस और बीस को जोड़ेंगे तो तीस परसेंट डिस्काउंट आ रहा है ना, तो ऐसा नहीं है तीस परसेंट डिस्काउंट नहीं है। यहाँ पे कितना एक्चुअल में अट्ठाईस परसेंट ही डिस्काउंट मिलेगा उस वस्तु पर आपको। दो बार डिस्काउंट दे रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको तीस परसेंट जोड़ लीजिएगा, कितना है अट्ठाईस परसेंट है। इस तरह से मॉल में ऑफर दिए जाते हैं, आप देखते होंगे। चलिए नेक्स्ट एक और क्वेश्चन इस पर लगा लेते हैं, इसके बाद अगले वीडियो में हम लोग क्वेश्चंस करेंगे।